स्वागते हैं आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पर दोस्तो काफी दिन से मैं यह टेस्ट करना चाहता था लेकिन मैं चाहता हूं कि मैं इस टेस्ट को लाइव ही करूँ दोस्तो कई बार मैंने सुना है कि एलो वेरा को अगर बारिस के पानी में मिला कर चेहरे पर लगाते हैं तो इससे उमर का परभाव कम होता है और हमारी बढ़ती उमर भी मानो थम सी जाती है तो दोस्तो इसी का टेस्ट करने के लिए मैं यहाँ पर बारिस का पानी लेकर आया हूँ मैं आपको अभी इस पानी को भी चेक करा दूँगा दोस्तो थोड़ा सा ही पानी है और मैं आपको इसे चेक करना चाहता हूँ दोस्तों यह TDS मीटर है यह water का TDS बता देता है कि इसके अंदर अभी कितने TDS का water है दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसको on कर दिया है और यह लगबग 10 से 9 TDS का है दोस्तों 10 से 9 TDS आप इसे 0 ही मान सकते हो क्योंकि यह कोई जादा बड़ी बात नहीं है 10 से 9 TDS बारिस का पानी यह 0 TDS ही मान सकते हो अब मैं दोस्तों इसके अंदर aloe vera को मिलाने जा रहा हूँ दोस्तों aloe vera एक बहुत ही अच्छा पोदा होता है और इसके अंदर एंटी बैक्टिरियल गुन होते हैं और इसके अंदर कई परकार के ऐसे भी गुन पाए जाते हैं जो हमारी बढ़ती उम्र को रोक देते हैं हमारे चेहरे पर उम्र का परभाव रुख जाता है तो दोस्तो इसी का टेस्ट मैं आपको यहाँ पर करके दिखा रहा हूँ कि क्या इसके अंदर एंटी बैक्टिरियल और एंटी एजिंग गुन होते हैं और बारिस के पानी के अंदर मिलाने से क्या फाइदा होता है क्या उसका टेडियस बढ़ता है अगर बढ़ता है तो दोस्तो हम यह जरूर मान लेंगे कि इसके अंदर गुन होते हैं तो दोस्तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एलो वेरा इसके अंदर मिला दिया है अच्छी तरह से अब मैं इसको मिक्स कर देता हूँ थोड़ा सा और मिला देता हूँ दोस्तो इसके अंदर इतना काफी है दोस्तो अब रात को सोते से में लगबग इतना ही लगाते होंगे मैंने इसी इसाब से इसके अंदर मिला दिया है अब दोस्तो इसको मिक्स करने के बाद अब हम फिर दुबारा से Water TDS चेक करते हैं मैं यहाँ पर इसे Off कर देता हूँ डाल कर यह On करेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर Oh My God यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों लगबग 125 जी हाँ 125 Water TDS हो चुका है दोस्तों आप इस टेस्से आप यह जान सकते हैं कि हमारा पानी किस तरह से अपने अंदर इस एलेवेरो को अबजोब करता है और उसके अंदर एंटी एजिंग गुण आ जाते हैं दोस्तों आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें और ट्राइ करने के बाद आप हमें जरूर बताएं कि इसका रिजल्ट कैसा आया दोस्तो अगर आपको यकीन नहीं आ रहा है तो मैं दुबारा फिर ट्राइ कर देता हूँ एक बार दोस्तो लगबग 120 तक गया था आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट के रूप में जरूर बताएं आज की वीडियो में इतना ही धन्यवाद